हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो मैं चैनल आई होप आप सब बढ़िया होंगे और मौसम तो देखिए आज कल कैसा ठंडा हो गया है कि सुबह उठने का मन ही नहीं करता है पर फिर भी दोस्तों हम उठी जाते हैं हमें पता है कि हम नहीं उठेंगे तो काम कैसे होगा खाना कैसे बनेगा breakfast, lunch बच्चों को school भेजना है, husband को office भेजना है आजकल क्या हो गया है दूद आता है तो एक बिल्ली भी आ जाती है दूद गिरा देती है तो उस चकर में मैं मजबूरी में ही सही पर मैं सुबह जल्दी उठ जाती हूँ तो मैंने ये महसूस किया है friends कि जब हम आराम से करते हैं, ऐसे हबडा दबडी में नहीं करते कि कम टाइब में जल्दी करेंगे जल्दी करेंगे ऐसा है कि आराम से काम टाइमली फिनिश हो जाता है एक और important बात इसी से related ये भी है दोस्तों कि आपको पता हो कि आपने बनाना क्या है breakfast में, lunch में, जब आपको clarity रहत करती है और जाडू पोचा बरतन करती है देखिए पोचा जो होता है वो कहीं भी कैसे भी सूखने डालके जाडू कहीं भी लगा के फैंके चली चाती है obviously वो भी ऐसे ही रखेगी क्योंकि कोई proper place नहीं है तो वही है जब किसी भी चीज के लिए proper place नहीं होता तो आप कहीं न कहीं रख देते हैं वो भी रख देगी मैं भी रख दूँगी तो आज मैंने सोचा इस बालकनी को थोड़ा सा clean करूगी और इंजाडू और मॉप्स के लिए कच्छी सी proper जगा बनाऊंगी तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अपने time के according आप काम देखें अगर आपके पास time है तो आप बड़ा काम पकड़ सकते हैं अभी देखिए सुबह मेरे पास एक से और घंटे का time कई बार होता है तो मैं कई बड़े बड़े काम पकड़ लेती हूँ जैसे इस मालकनी की थोड़ी सी maintenance भी करनी थी, net चूट रही है, birds अंदर आते हैं और मेर पास एक पुराना hanger पड़ा हुआ था तो जब आप रेंट पे रहते हैं तो आप कुछ ज्यादा पका वाला काम नहीं करते हैं ऐसे हलका पुलका काम कर लेते हैं कि जब आप यहां से निकलेंगे तो सब कुछ समेट की निकलना easy हो तो यह देखिए अच्छ से हो गया है आज बारिश से इसको फर्क भी नहीं पड़ेगा अब उपर की सफाई होगी है तो नीचे भी लगे हाथ साफ कर लेते हैं वैसे यह साफ ही है क्योंकि मैं time to time इसको हटा के साफ करती रहती हूँ तो लगे हाथ मैंने एक organizer भी मगवाया है balcony के लिए ताकि इसमें washing powder वगेरा रख स लें timely क Independence कर लें तो ठीक रहता है काम होना जरूरी होता है perfect होना जरूरी नहीं होता है तो दोस्तों वही है कि अपने time को देख के अपना kाम choose कीजिए कई बार हमारा time कहीं और चीज में लगना बहुत जरूरी होता है पर हम कामी करते रह जाते हैं तो थोड़ा अपनी तरफ भी ध्यान दीजिए कि आपको भी टाइम की जरूरत होती है और हरी काम को स्मार्टली करना बहुत ज़्यादा जरूरी हो गया आज कल अब ये चिमनीज के फिल्टर्स थे ये बहुत ही गंदे हो गए थे तो मैंने अब मैं सुभा करने लगती इनको तो टाइम लगती है तो मैंने रात को इनको भीगो के रख दिया तो सुभा एकदम ओयल निकल गया और एकदम चमक गईया देखिए तो दोस्तों ये काम होते हैं, करने पड़ते हैं और ये प्रेशरी बिल्ड करते हैं कि हमें करना था आज भी नहीं किया, कल भी नहीं किया तो थोड़ा सा अपने टाइम के हिसाब से, अपनी सहुलियत के हिसाब से सब manage करना बहुत ज़ादा ज़रूरी होता है और ये time के साथ ऐसा नहीं है मुझे पहले से ही आता है हम home acres भी दीरे दीरे गलतियां करके सीचते हैं और कोई भी perfect नहीं बनता है सारी जिंदगी चला ही रहता है काम और देखिए अगर चोटे चोटे बच्चे होता है घर पर जैसे ही आप काम खतम करते हैं एक नया काम आपके लिए तयार करके बैठे होते हैं तो दोस्तों इसी से ही related अब next point है कि routine set नहीं हो पाता है मैंने कई books वगेरा में पढ़ाई कि एक routine set होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है मैंने कोशिश भी गिया है पर चोटे बच्चे होते हैं और या घर की condition कुछ ऐसी होती है कि नहीं आपका routine set हो पाता है तो ठीक है ना जरूरी नहीं है कि आप एक ही routine से चलिए ये जरूरी है कि आपको time मिल रहा है आपका काम हो रहा है तो दोस्तों ये है कि अपने आपको hardship में नहीं डालना है कि इसके बाद मैंने ये काम करना है ये काम करना है ठीक है flexibility जरूरी होती है life में और थोड़ी सी मन की शांती भी जरूरी होती है और मुझे ऐसे लगता है हम home makers को तो ज़्यादा जरूरी होती है मन की शांती क्योंकि हमारा दिमाग पता नहीं कितने कामों के बीच में उलजा होता है जैसे ये दीपक दिख रहा है न दोस्तों आराम से शांती से प्रकाश दे रहा है मैं भी चाहती हूँ कि नहीं हो रहा है क्यों नहीं हो रहा है शायद मुझे में ही कोई खराबी है कमी है तो कई बार होता है दोस्तों ऐसे कई काम हमने रखे होता है नहीं कर पाते हैं हम ठीक है न अगर चूट गया है तो चूट गया है next day आएगा तब करने की कोशिश करिएगा तोड़ के ही करती हूँ, करिक बार बच्चों को पढ़ा रही होती हूँ तो साथ में थोड़े से कप्रे फॉल्ड कर देती हूँ बीज़ीच में याद आजाती है, तब फॉल्ड कर देती हूँ तो यही है दोस्तों की काम को अपने उपर हावी ना होने दे कई बार हम चलते फिरते रहते हैं घर में कितने ही चक्कर लगाते हैं इदर उदर सामान पड़ा होता है अगर बच्चे हो तो चलते फिरते पकड़ लिया हाथ में और ले गए तो साथ साथ में कई काम आपके खतम हो जाते हैं कई काम हमारे Pen देंग रहते हैं जैसे मुझे मैट्स दोनी थी, पौदों को खाद देनी थी तो मैंने मैट्स भी गो दीं हैं तब तक पौदों को खाद देंगे और किछन के ढल्स मशीन में धुल रहे हैं तो ये चोटे-चोटे काम होते हैं गठे-गठे हो जाते हैं और हमें भी अच्छा फील होता है अब बुक्स टॉइस सब नीचे गिरने वाले हैं तो ठीक है अभी इनका टाइम है करने दीजिए खेलने दीजिए और हमें जो अपने काम करने हैं जरूरी है आप उन पे फोक्स कीजिए और काम को खतम कीजिए अभी लंच बन रहा है तो मैं लंच जल्दी से बना के खतम करूंगी और बच्चों को खिला देती हूं और वो सो जाते हैं तब थोड़ा सा टाइम अपने लिए भी बच्टा है उसमें मैं कोई क्राफ्ट बगेरा बनाती हूं और आज मैंने सोचा है कि कुछ मैं अपने आपको अपनी बेटी को मॉटिवेट करने के लिए क्राफ्ट बनाऊंगी तो सिंपल सा कार्ट बोर्ड लिया है और उस पे अलग अलग रंग कर दिये हैं जो भी आपको पसंद है आप वैसे वैसे रंग कर सकते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है कलर्ज के साथ कुछ न कुछ करना अब मैं कुछ अच्छी अच्छी वर्डिंग्स लेक रही हूं जैसे फोकस, कीप गोइंग बगएरा बगएरा तो इनको देखके कुछ होता है, अंदर से फील होता है कि या नई, सच में हमें चलते रहना चाहिए अपने आप पे बिलीव करते रहना चाहिए तो यही है दोस्तों, मैं भी चाहते हूं कि मेरी बेटी भी इनको देखे और थोड़ा सा अपनी पढ़ाई पे ज़्यादा फोकस करे एनिवेज, तो कार्डबोर्ज वगरा घर पे पड़े ही रहते हैं कि आप कुछ ना कुछ ऐसे बना ही सकते हैं ऐसा नहीं बना तो कुछ और जैसा बना दिया अगर आपको भी शौक है तो अब ही ये almost complete हो गया है इसके border को हम black कर देंगे black जब लगाते हैं तो ऐसा feel आता है कि ये सच में ही frame यूज कर रहे हैं तो देखिए finally कुछ इस तरह से बन के आया है और इनको पढ़के यूनों कभी-कभी तो थोड़ी सी motivation तो जागी जाती है और अच्छे भी लग रहे हैं colorful हैं और बच्चों के kids के room में बहुत अच्छे लगते हैं तो दोस्तों इतने अच्छे-चे coach के साथ आज का वीडियो खतम करती हूँ I hope आज का वीडियो आपको useful लगा होगा अपने से कुछ न कुछ थोड़ा सा relate किया होगा आपने चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत जारा ख्याल रखिए और खुश रहिए बाई बाई